बीना किसी equipment के आप लोग आसानी से ही घर से workout कर सकते हो आपको किसी भी प्रकार के equipment के आउशकता नहीं पड़ेगी यहाँ पे हम आपको सिर्फ और सिर्फ body weight exercise बताएंगे जो कि आपकी body के लिए काफी ज़दा beneficial रहेंगी और आपकी पूरी body तेजी से train होने वाली है और आपक साथ ही आप लोग छोटी मोटी exercise जैसे कि कर सकते हो बोड़ी stretching कर सकते हो इसमें आप लोगं अपने पैरों को stretch कर सकते हो हाथों को stretch कर सकते हो इसके साथ सा Vashti full body stretch भी कर सकते हो और अगर आप लोगों के पास equipment है तो आप लोग इसकिपिंग कि भी ज़रूर कर लिज़ेगा अभी आपना जाएंगे वर्काउट में वांप का सबसे बड़ा बेनी फिडिया मिलता है कि आपको इंजरी आने के चांसेज बहुत ही कम हो जाते हैं और इसके साथ साथी आप लोग हर एक एक सरसाइस को असानी से कर सकते हो और आपकी बॉड़ी में स्ट्रेचिंग यानि जो सबसे पहले आपको नॉर्मल पुश अप लगाना है उसके बाद आपको पुश अप लगाना है फिर आपका राइट हैंड उपर जाएगा इसी प्रकार से आप लोग इस एक्सरसाइस को किच जगा इसमें आपकी ओवर ऑल बॉड़ी ट्रेन हुआ करती है और इसके साथ को काफी जगा मसबूत बनाता है एक्सरसाइस के आप लोग टोटल किचेगा आठ से दस रेपेटेशन और चार सेट आपको रखने हैं इसके बाद बाहरी आ जाएगी सेकंड एक्सरसाइस की इसका नाम है साइड प्लैंक ट्विस्ट इस एक्सरसाइस को भी कैसे करना आप लोग देखी सकते हैं सबसे पहले आप लोगों को प्लैंक की पोजिशन में आ जाना है फिर उसके बाद इसको परफॉर्म कीचेगा इस एक्सरसाइस से आपके ओबिक्स तेजी से ट्रेन हुआ करते हैं और इसके साथ साथ ही आपके लेक्स भी काफी जदा मसबूत बन जात तो आपका रेपेटेशन एक कम्प्लीट हो जाएगा इस प्रकार से आप लोग इसके बार रेपेटेशन कीचेगा अब चलते हैं ठार्ड एक्सरसाइस पे इसका नाम है रशियन ट्विस्ट इस एक्सरसाइस में आप लोग एक बॉल का सहरा ले सकते हो या फिर बीना बॉल या फिर आप लोग स्टेट भी रख सकते हो जैसे आपको ठीक लगे उसके बाद आपकी बॉड़ी एक बार राइट की और मूव होगी एक बार लेफ्ट की और मूव होगी इस प्रकार से आपके एक रेपेटेशन कम्प्लीट होंगे और टोटल आप लोग इसके रखोगे 15 रेपेटेशन और 64 आप लोग जिस भी वेट का यूज़ कर रहे हो ज़्यादा भारी नहीं होना चाहिए इसका बस आप लोग ध्यान रखेगा इस एक्सरसाइस से आपके ओबलिक्स ट्रेन हुआ करते हैं साथी साथ आपके कोर पे भी बहुत ज़्यादा लोड आता है जो जो आपका कोर का पूरा हिस्सा हुआ करता है वो तेजी से मसबूत बना करता है और अगर आप लोग मेल हो तो आपके 6 पैक आ जाएंगे या फिर अगर आप लोग फीमेल हो तो आपकी बैली एक प्रॉपर शेप में आ जाएगी इस एक्सरसाइस में आपको अराम से लेट जाना है दिन आपके पैर उपर आएंगे जब भी आप लोग अपने पैरों को उपर लाओगे एप्रॉक्सिमेटली 90 डिग्री के एंगल बनना चाहिए या फिर आप लोग और भी उससे जादा उपर ला सकते फिर आपको अराम से पैरों को नीचे लेकर जाना है इस प्रका आप लोग नाम से ही समत सकते हो आपके हाथ दूर दूर रहेंगे जैसे कि नॉर्मल पुश अप में आपके हाथ सीने के जश्ट पास हुआ करते हैं यहां पे जश्ट अपोजिट हो जाएगा आपके हाथ सीने से दूर दूर रहेंगे लेकिन सीने की सीध में रहेंगे इसक अब भी आप लोग इस exercise को कर रहे होगे, पूरी body को tight रखेगा, बिल्कुल भी ढीला मत छोड़िएगा, वाइडी push-up का सबसे बड़ा benefit मिला करता है आपके back को, इसके साथ ही आपके सीने को, आपका overall chest काफी तेजी से train हुआ करता है, और आपकी back यानि जो आपकी beat है, वो काफी तेजी से चोड़ी बन जाती है, जो की धीरे धीरे आपकी body को एक बहुत ही बहतर look दिया करती है, इस आप लोग इसी exercise को और ज्यादा effective बनाना चाहते हो, तो simple सा आप लोग अपने beat में कुछ weight रख लीजेगा, फिर उसके बाद इसको आप लोग perform कीचेगा, आज आएंगे अपन last exercise में, इसका नाम है squats, squats काफी simple exercise हुआ करती है, इनका main focus रहा करता है आपके पैरों में, यानि क आपकी thighs और आपके calves, दोनों ही train हुआ करते हैं, इनके दो प्रकार हुआ करते हैं, आप लोग दोनों को ही आराम से कर सकते हो, सबसे पहली variation हुआ करती है, sumo squat, इसमें आपके पैर दूर दूर फैल जाएंगे, दिन आपको squats लगाना होता है, आप लोग चाहो तो body में कुछ weight ले सकते हो, दिन आप लोग आसानी से इसको perform कर सकते हो, दूसरे होते हैं normal squats, इसमें आपके पैर पास पास रहेंगे, जैसा कि आप लोग फीडियो में देखी सकते हो, जादा पास भी नहीं लाना है, वरना आपको squat लगाने में दिक्कत होगी, दिन आप लोग अराम से squats को perform कीज़ेगा, जब भी आप लोग इन exercises को कर रहे होगे, अपनी पीट को सीधी रखना है, काफी लोग पीट को bend कर देते हैं, जो की गलत हुआ करता है, और जब आप लोग नीचे आओगे, तो आपके पैर का जो अंगूठा हुआ करता है, आपके पैर के घुटने से आगे नहीं आना चाहिए, इसका आपको खास ध्यान रखना है, विकॉस अगर आपका जो घुटना है, वो पैर के अंगूठे से आगे आता है, इसको लगाते वक्त, तो exercise wrong हो जाएगी, और आपको benefit भी नहीं मिलेगा, इसलिए इन दोनों बातों का आपको proper ध्यान रखना है, टो अगर इसके बवजूद भी आप लोग किसी exercise के बारे में पूछना चाहते हो, या फिर कोई different body part की exercise पूछना चाहते हो, तो आप लोग comment में असानी से पूछ सकते हो, जल्से जल्द आपको इसका reply मिल जाएगा, अभी आपन मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए औए बाई